सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमिय और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल निमिची नेट पर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं ICT के अंदर binary नमबर, octal नमबर, decimal नमबर और hexadecimal नमबर के बारे में दोस्तो इसमें से काफी बार question आते हैं तो ये concept हमारे लिए समझना बहुत जरूरी है दोस्तो हमने NDA UGC net December 2019 exam के लिए एक paid workshop group बनाया है इस group में हम आपको दोस्तो systematic ढंग से study करवाएंगे इस group में आपको हर रोस दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी वो theoretical होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे और उनका mock test भी लेंगे इस group में आपको दोस्तो 10 unit के PDF study notes दिये जाएंगे इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर unit में most important repeated question की PDF दी जाएगी तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमारे इस group को join कीजिए और अपनी study अच्छे से कीजिए लिंक video description box में दिया हुआ है तो चलिए दोस्तो अब हम जानते हैं binary numbers और digital numbers के बारे में दोस्तो questions करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि binary number क्या होते है octal number क्या होते है decimal number क्या होते है ठीक है इनके बारे में पता होगा तब ही हम अच्छे से question कर सकते हैं और एक बात और दोस्तों हम यहाँ पे इनका ज़ादर डीटेल के अंदर नहीं जाएंगे हम बस उतना ही बेसिक चीजे करेंगे जो हमारे लिए जरूरी है ठीक है तो सबसे पहले हम बात करते हैं बाइनरी नंबर्स की बाइनरी नंबर्स के अंदर दोस्तों दो डीजिट होत अज़ से लिखा जाता है बेस कैसे होता हि क्या होता है वह भी हम आपको आगे बता देंगे ठीक है अब बात करते हैं auktal number at number के बारे में दोस्तो टोटल जो value होती है total digit जो होता है वो eight होती है ते ह्ट होते हैं यह झाक्ष कहा जाता है और in this is जीरो से लेके 7 तक होती है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 stuff यनि कि 8 digit होती है लेकि 8 इसके अंडर नहीं होता इसके अंदर 7 तक हमारी count होती है अगल याती है दोस्तों हमारा decimal number system decimal number system के अंदर हमारे दोस्तों total 10 digit होती है इसके अंदर 0 से लेके 9 तक count किया जाता है यहां से देख सकते हैं направ něे सब कुछ लिखा हुआ आगे बात करते हैं हेगज़डिसिमल नंबर के बारे में हेगज़डिसिमल नंबर के बारे में दोस्तों यह होता है कि इसके अंदर टोटल जो alphabet होते हैं, वो 16 होते हैं, 16 के अंदर 0 से लेके 9 तक 10 तो यह होगी हमारी counting होगी, ठीक है, फिर 11, 12, 13 जो आगे आते हैं, वो A से F तक denote किये जाते हैं, और इसके अंदर जो A होता है, वो 10 के लिए, B 11 के लिए, C 12 के लिए, D 13 के लिए, E 14 के लिए, और F 15 के लिए होता है, ठीक ह यहां से आप देख सकते हैं, और एक बार फिर हमने एक टेबल बना रखिए, इसमें आप देख सकते हैं, बाइनरी के अंदर दो डिजिट होते हैं, जिसमें 0 और 1 होता है, ओक्टल के अंदर 8 होते हैं, जिसमें 0 से 7 तक होता है, डेसिमल नमबर के अंदर 10 होते हैं, जिसमे तो डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि 0 से लेके 9 तक और A से लेके F तक कौन से नंबर सिस्टम के अंदर आते हैं तो हम यहाँ पर आसानी से बता सकते हैं कि वो हेग्जाडेसिमल नंबर के अंदर आते हैं एक बार इसमें से कोशन आया था और इसी तरह से ओक्टल के बार बार इसमें तो यह चीज हमें ध्यान रखनी जिरूरी हैं और दूसरा जो कौशन आता है दोस्तों वो हमारा आता है जैसे कि कौनवर्जेशन हैं से कदेशमर्ड करने के आता है बाइनरी से हमें डैसीमल के अंदर करना है एक्जाडे exempel के यहाँ पर हमकुछ एक्जाम-पल देख लेते हैं जिससे आप असानी से समझ जाएंगे और अगली वीडियो में मैं आपको वह कोशन दिखाऊंगा जो यहां से उठे हैं यहां से आए हैं तो यह जो वीडियो देखने के आप वह कोशन बिल्कुल असानी से कर सकते हैं तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि बाइन इसे decimal number में convert करना है ठीक है और यहां पर जो बेस की जो बात कर रहा था मैं बेस का मतलब हो था कि यह देखिए नीचे जो टू लगाऊ है इसे हम बेस कहते हैं ठीक बाइनरी नंबर को इस तरह से लिखते हैं और decimal number के अंदर जो बेस होता है वो 10 होता है इसे हम convert करेंगे तो convert क करने का तरीकाप देखए कैसे हम इसे करते हैं छ cela करते हैं देखिए इसके अंदर सब मेरा पर से पहला हमारा स्टैप वो बाइनरी जो नंबर को हम इसे इस यहाँ पर देख सकते हैं, तो की पावर यहाँ पर है इसकी two क Y है 0 ठीक है पिर two कY Pावर 1 है two की पावर 2 है, two की पावर 3 है ठीक है 2 की पावर 1, वो 2 के equal होता है 2 की पावर 2, 4 के equal होता है यहां से आप देख सकते है 2 की पावर 3, यह 8 के equal होता है यहने कि सबसे पहला हमारा step यह है कि सबसे पहले हमें जो binary number दिया है वो इस तरह से लिखना है ठीक है, उसके बाद में अगर हमारा binary है यहाँ पर देखिए अगर binary है तो उसका base 2 होगा 2 है तो 2 की power हमें इस तरह से लिखते हुए जाना है ऐसे ठीक है और फिर 2 की power जो है वो हमें real में लिखनी है कि 2 की power 2 किसके एक्वल होती है 2 की power 3 किसके एक्वल होती है तो इस तरह से हमें सभी की value यहाँ पे लिखनी है ठीक है अब हम बात करते हैं कि next step में हमारे साथ क्या होगा अब देखे step number two step number two के अंदर क्या होगा हमारे पास यह जो हमने ऊपर जो value लिखे थी यह देखिए यह और जो हमारा binary number था यह था सबसे पहले binary number लिखेंगे ठीक है और फिर हमारी यह जो value आई थी यह हम यहाँ पे लिखेंगे ठीक है यहाँ पे लिखेंगे और जो हमारा जो binary number है उसको नीचे जो value आई है अपने two की पावर zero two की पावर एक two की पावर two two की पावर three करने से ठ ठीक है, एक को एक से गुना करने से एक आता है, जीरो को दो से गुना करने पर जीरो आता है, ठीक है, इस तरह से हम इनको मल्टिपलाई करेंगे, तो हमरे पास आंसर यह आजाएगा, यहां तक यह स्टैप करना है, दोस्तों यहां तक आपको समझ में आया, अगर आपको समझ तो हम जैसे ये लिख लेंगे इसके अंदर binary number लिख लेंगे ये लिख लिया ठीक है फिर two की power है वो इस तरह से लिखते जाएंगे जितने हमारे आगे चलते जाएंगे यहां पर उस तरह से two की power लिखते जाएंगे फिर two की power को इस तरह से हम convert कर देंगे ठीक है और अगला जो step होगा उसके अंदर हम क्या करेंगे step number 3 के अंदर अपनी step number 2 के अंदर जो यह value आई है इन सभी value को हम add करेंगे इन सभी को add करने पर 13 आता है ठीक तो यह जो 13 हो गया यह हमारा decimal number होगा तो यानि कि इसका जो answer होगा 1101 binary number को जो हम convert करेंगे decimal के अंदर तो 13 इसका answer आएगा यह जो answer है यह जो answer है तो यहाँ से आप आसानी से समझ सकते कि कैसे हम इसे convert करेंगे ठीक है और आप और भी example करके देख सकते हैं आपको मिल जाएंगे books विगरा में तो वहाँ से आप करके देख सकते हैं और अब हम बात करते हैं आगे 1218 इसका base है इसे convert करना है हमें decimal number के अंदर तो इसके अंदर भी सबसे पहले वही चीज हमें करनी है दोस्तो इसके अंदर सबसे पहले हम करेंगे कि जो हमारा dash octal number है उसे हम इस तरह से लिख लेंगे ऊपर 1212 ठीक है और फिर यह देखिए octal octal की हम बात कर रहे है octal के अंदर base 8 होता है ठीक है तो उस 8 को यहाँ पर लिखेंगे और उसकी power हम लिखते जाएंगे 8 की power 0 8 की power 1 8 की power 2 8 की power 3 इस तरह से हम लिखते जाएंगे और फिर क्या करेंगे हम इस power को convert करेंगे real value के अंदर convert करेंगे और जो real value है दोस्तो इसकी इन सब ही कियाएगी ये हमने यहाँ पे लिखा था पता नहीं क्यों नहीं आया PDF में चलो कोई नहीं आप यहाँ पे देख सकते 8 की power 0 करते तो 1 आता है मैंने बताया था कि कुछ भी हम कोई भी हमारा अकसर है उसकी power 0 करते तो वो 1 आता है 8 की power 1 आएगा 8 की equal 8 की power 2 8 8 64 ठीक है 8 की power 3 आएगा 512 की equal आएगा इस तरह से हमें ये लिखनी है और अगला जो step होगा वो मैं आपको बता रहा हूँ अगले step में हमें क्या करना है अब ये देखिए कि अगले step में क्या होगा हमारी ये जो value थी हम ये इस तरह से लिख लेंगे ठीक है और 8 की ये power करने से हमारे पास ये जो भी आया है इन सभी की power करने से ये आगे हमारा ठीक है वही step हमें करना है जो हमने binary numbers में किया था कि जो हमारा की 512 के 7 में करेंगे तो 512 ये हमारी value आगी ठीक है next step दोस्तो step number 2 के अंदर जो हमारी ये value आई है 512, 64, 16, 16 और 1 इन सभी को step number 3 के अंदर हम plus में करेंगे ये देखिए यहाँ पे इस तरह से इन सभी को जब हम plus करते हैं तो 593 आता है ठीक है 593 आने के बाद में ये हमारा answer आ जाएगा अब देखिए 1, 1, 2, 1 octal number है इसे हम convert करेंगे जब decimal के अंदर तो हमारा answer ये आएगा तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि octal को हम कैसे convert करेंगे अब बारी आती है दोस्तों hexadecimal number को decimal number में किस तरह से convert करेंगे देखिए ये हमारा एक question है इसके अंदर दिया है कि ac9 और इसे हमें convert करना है decimal number के अंदर ठीक है तो सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि a का मतलब क्या होता है a का मतलब होता है 10 होता है हमने पहले दिखाया था आपको और c का मतलब होता है 12 होता है चलिए हम आपको एक बर दिखा दिता हूँ ताकि आपको पता चल जाएगा ये देखिए यहाँ पे हम सुरुआत में आते हैं यहाँ पे ये देखिए ये 9 हो गया a का मतलब 10 हो किया b का मतलब 11 c का मतलब 12 d का मतलब 13 e का मतलब 14 f का मतलब 15 तो इस तरह से आप देख सकते हैं ठीक है तो इस तरह से आपको थोड़ा ध्यान में रखना है तो हमें इसमें भी क्या करना है इसके अंदर सबसे पहले जो a की value है वो लिखेंगे c की value है वो लिखेंगे 9 का तो 9 होता है ये हमें पता है ठीक है और अब बात आती है इसके अंदर जैसे कि ये हमारा hexadecimal number है hexa hexa का मतलब होता है दोस्तो 16 होता है ठीक है 16 होता है तो 16 की power 0, 16 की power 1, 16 की power 2 इस तरह से हम लिखेंगे और अब इन powers को हम इस तरह से convert कर देंगे 16 की power 0 होती है 1 सोला की पावर एक सोला, सोला की पावर दो 256 इस तरह से ये होता है ठीक है, इतना आ गया समझ में यानि कि ये जो step है हमारा ये पहले पहले जो था वैसे ही repeat हो रहा है और अब हम क्या करेंगे कि हमने जो value लिखी थी, ओपर जो value लिखी थी, ये देखिए ये जो हमारी value है ये यहाँ पे हम यहाँ पे लिखेंगे ऐसे ठीक है और फिर ये powers को convert करने के बाद में अपनी value आई ये जो value आई, ये ऐसे लिखेंगे ठीक है और अब इन दोनों को हम multiply करेंगे, 9 को multiply करेंगे तो 9 आ गया, 12 को जब 16 के साथ करेंगे तो इतना आजाएगा 10 को जब 256 करेंगे तो इतना आजाएगा और step number 3 के अंदर हमें पताई है, step number 3 के अंदर हम क्या करेंगे, इन सभी को प्लस कर देंगे, इन सभी को प्लस करने पे 2761 ये हमारा answer आ जाएगा यानि कि AC9 इन hexadecimal नंबर है, इसे हम जब convert करेंगे decimal के अंदर तो 2761 हमारा answer आ जाएगा, ठीक है, तो दोस्तो इस तरह से आप binary number को decimal number में convert कर सकते हैं, octal को आप decimal में और hexadecimal को decimal में ये हमने बता रखा है इसके अंदर दोस्तो अगर आपको इसमें कोई भी बात समझ में ना आए, तो आप हमें comment box के जरीए पूछ सकते हैं, उसका answer देने की हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे और दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसे like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए, और हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलिए और इसके बाद हमारे next वीडियो भी आएगी, उसके अंदर हम बताएंगे कि decimal नमबर को किस तरह से binary में convert करते हैं, ठीक है और hexadecimal को हम binary में किस तरह से convert करते हैं कि इन सभी का उल्टा क्या होगा वो भी हम आपको सिखाएंगे तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही थैंगे